कुछ लोग इतने आजसी निकम में काम चौर प्यक्कड होते हैं कि उनको किसी की सुद्बुद नहीं रहती सिर्फ अपने दुनिया में खुआ रहते हैं ऐसो लोगों के लाइफ में कोई अपना मर भी जाता है तो भी उने कोई फरक नहीं पड़ता वो तब भी इंज्वाइ कर रहते हैं ऐसी स्टोरी है यह कफन मन्सी प्रेम चंचकी जिसमें उसकी पतनी के मर जाने पर भी यह लोग सो जाते हैं और कफन के लिए जो पैसे मांगते हैं उसके विए सराब पी लेते हैं और खा पी लेते हैं इन्हें कोई फरक नहीं पर था प्लीज आप यह पूरी स्टोरी सुनियेगा आपको पसंद जरूर आएगी अगर आप सुनिगे तो आपको यह स्टोरी अच्छी जरूर लेएगी तो प्लीज आप सुनिएगा और प्लीज लाइक करेगा को से करते मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा थैंक यू जूपड़े के द्वाबर बाप और बटा दोनों एक बुझे वे अलाओ के सामने चुपचाब बैठे हुए हैं और अंदर बैटे की जवान बेबी बुझिया प्रिश्व एदना से पचार खा रही थी तो यह उसके मुझसे ऐसे दिल हिला देने वरे आवाद निकलती थी कि दोनों कलेजा थाम लेते थी चाड़ो के रात थी प्रकस सन्नाते में डूपी होई सारा गाउं अंदकाल में ले हो गया था किसे उने का मालूम होता है बचे यह नहीं सारा दिन दौर दही गया जा देखतो आ मादो चड़का बोला मरना यह तो जली मर के ही नहीं जाती तेकर क्या करण तो बचाबे दॉट देबे साल बच इसके साथ सुख सेंस रहा इसके साथ इतनी पेफ आई तो मसे तो उसका तरफना और हाल पाप पठकना नहीं डेख जाता चमारो का गुन मता और सारे गाम है ब तो घंते बाद चिलम पे था इसे उने कहीं मजदूरी नहीं मिल से घर में मुर्थी वर्भी आनाज मुदूद हो तो उनके लिए काम करने की कसम थी और मातों बजारे बैच आता और जब इन दोनों वड़र स करते हैं तो फिर मजदूरी तरास करते हैं गामे काम की कमिनाती किसानों का वहां था नहेंती आर्मी के लिए पचास काम थे मगर इन दोनों लोग उसी वक्त बुला जाते हैं जब दो आर्मियों से एक का काम पाकर भी संतोस कर लेने के सिवा और कोई शारा नहीं था विचित जीवन था इनका घर में मिट्टी के दुच अब कर्ज से लगे हुए गालियां भी खाते मार भी खाते मगर कोई भी इतने कि वसुरी के आसाल ना रहने पर भी दो इन्हें कुछ न कुछ कर दे देते थे मटर आलो के फसल में दूसरों के खेटों से मटर आलो खाल लेते और भून बानकर खा लेते या दस पांच ओंस दखान लाते हैं तो रात कुछ जोस्ते हैं ये सुने आकास परती से साथ साल की अबरकार दी और मादो भी सपूर्द बैटे की तरह बाप के ही पर चिंगों पर चल रहा है बलकि उसका नाम और भी उजागर कर रहा था इस वक्त भी दोनों अलाव के सामने बैठ कर अलू भू दोनों बगयतों का दोजग भड़ती रहती थी जटेवाई ये दोनों और व्याज से और आराम तलब हो गये थे बलकि कुछ आकरने भी लगए थे कोई कारे करने को बुलाता तो ने व्याज भाव से दुगनी महज़री बानते हैं वही होना ताज प्रसे बेलाशे मर रही थी और ये दुनों सार इसी का इंटेजार कर रहे थे कि वह मर जाए तो अराम से सौए इसो ने आलू निकालकर छीलते वेका जाकर देखते होगा क्या दसा है इसकी चुड़ेल का फिस्ताथ होगा और यहां तो आजा भी ये गुप का मैं तो यहां ही हूं तो तुमी जाकर देखो ना मेरी और जम अरी थी तो मैं तीन निन तक उसके पास से हिला रग नहीं था अब मुझे मुझे लगाई यह नहीं जिसका गभी मोह ना देखा हूं आज इसका अंगड़ा मुझा बदन देखू उसे तंकी सूध मीना होगी मुझे देख लेगी तो उकुल कर हाट भी ना पटक सकेगी मैं सुझता हो कोई बाल बच्चा हो गया तो क्या होगा सोट हो तोल कुछ भी तो नहीं है घर में सब कुछ आ जाएगा भगवाल दे दे गेतो जो लोग अभी तक पैसा नहीं दे रहे हैं वो भी तो बला कर दें करेंगे नहीं लड़के हुए घर में कुछ नहीं था भगवाल ने किसी तरह बेड़ा पार ही लगाया जिस सबाज में राद दिन मैनत करने वालों की हालत उनकी आले से बहुत अच्छी ना थी और किसानों के मुकाबले में वे लोग जो किसानों के दुर्वलताओं का जो किसानों के विचार सूने समय में सामिल होने के बदले बैठकबाजों के प्रतित में जा विलता था उसमें यह सब्सक्राइब के नियम और नेट का पालंग करता इसलिए जहां उसकी मंदली के और गाओं के सर्गना तर्गना और मुख्यां बने हुए थे उससारा गाओ तो थी कि अगर वहां फटे हाल है तो कमसे कमसे किसानों की जीट और महनत तो नहीं करने पड़ती है बसके सब्सक्राइब नेड़ी एकता से दूसरे लोग बेर फाइदा तो नहीं ठाते हैं दूनों अलों निकाल निकाल कर जलते जलते खाने लगे काल से कुछ खाया नहीं इतना सब्सक्राइब था कि यह ठंदा हो जाने लिए कई बार दूनों की जबाने जल गई चल जाने पालों का बारी हिस्सा तो बहुत ज्यादा करम ना वालुम होता लेकिन दातों के तरह पंदे पर अंदर का हिस्सा जबान हाला को तालों को जला लेता था और उस अंगारे को मुमों में लेकर रखने से ज्यादा किसी में थी कि वह अंदर पहुंच है वह उसे ठंदा करने के लिए काफे समान थे इसलिए दोनों जल जल निगल जाते हाला कि इस कोशिज में उनकी आँखों से हांसों निकलाते है यह से को उस वक्त बोला वह भोजन नहीं बोलता सबसे फिर उस तरह का खाना और भरपेट नहीं मिला लटके वालों ने सबकों भरपेट पूरियं खिलाए थी सबकुछ चोटे बड़े तमने पूरियं खाई और असले की चत्मी राता तीन तरह के सुके साब एक रस्यदार दरकारी दहीं कोई रोड़ टोग नहीं था जो चीज मांगो और इतना चाहो खाऊ लोगों ने ऐसा खाया ऐसा खाया कि किसी ने पानी ना पिया गया मगर प्रोशने वाले हैं ये पत्तर में गरम-गरम गोलवर्ज तो बासित कुछों यह डाल देते हैं मना करते हैं कि नहीं चाहिए पत्तर बाहाट्पर रोके हों में मगर वे हैं कि दिये जाते हैं और जब मुझ हो लिया तो पान हिला कि मुझे पान लेने कि कहा सुथी कहा आपने कमल पर लेड़े गया ऐसा दिल दरिया उदेख था वाठा को मादों नहीं परादों का मन ही मन मजा लेते वेगा अब हमें ऐसा भूज नहीं खिलाता अब कोई क्या खिलाएगा जब जमाना तब दमाना दोस्ता था आपतो सचे राएं हुशती है साधी डॉआ में मत खर्ज करो किरिया करो पोछो करीब हो कमाल मट्र बॉट कर कहां रखो य मतोने में क्या कमी मतवने में कमी नहीं ऐन खर्ज में कि इंट भाए्ट और तुमने बीस एक पूरी खाई होंगी, बीस ज्यादा खाई थी, मैं पचास करा था, पचास से कम मैंने भीरा खाई होंगी, अच्छा पठा था, तो तो मेरा आदा भी देंगे, आलू खाकर दोनोंने पानी पिया और अलाओ के सामने अपनी धाचिया ओड़कर पाउ पेट, मै जाले सो रहे हैं, जैसे तो बड़े-बड़े अजिगन, केंदुलरे मान मारे परे हों, और बुदिया अभी तक करा रही थी, सब्सक्राइब मादों ने कोटरी में जाका रहा तो उसके इस्त्री ठंडी हो गए थी, उसके मुह पर मख्या भीनक रही थी, पत्राइब यह आ इस्तो के पास आया, फिर दोनों जो जो से आयाय करने लगे और चाती पीट में लगे, और उस वाले उने यह रोना धुना सुना तो तो तोड़े हुए आयो पुरानी मरियादे के अफसान, इन अभागों को संचाने लगे, बगे ज्यादा रोने पीटने का उसन ना था, करते हैं, कई बार इने अपने हाथों से पेट चुके थे, चोरी करने के लिए वादे, पर काम ना आने पर, इसलिए, चोई, क्या हुगा, इस्वार होता क्यों है, आप तो तो कहीं दिखाई भी नहीं रेता, मौलूम होता है, जिता में रहना ही नहीं चाहता, यूशने जम कर आखों में आसो भरेवे का सरकार बड़ी विपत्मियों माधों की घरवारी रात को बुजर गए, रात पर तरपती रही सरकार हम दोनों उसके सिराने बैठे ले दवादारों जो कुछ हो सका, सब कुछ किया, मौदाबा हमें दगा दे गई, आप कोई एक रूटी देने वाला भी नहीं रहा, मौली तबाह हो गए, घर उजड़ गया, आपका गुलाम हो, आपके सिवा कौन, उसकी मिट्टे उठेगी, आपके सिवा किस के दोर पर जाओ, जमिदा साब ड्यालों थे, मगर विशू पर ध्यारना, कारे गंबर परंग चड़ाना था, जी मैं आया, कह दे, किचा, दूर हो, यहां से, यह तो बुलाने से भी नहीं आता, आज जब गरज पड़ी है, तबाका हुसा मत काता है, हराम खुर कहीं का पतमास, लेकिन यह खुर्ध या अदल्ध का उसाना था, जी में खुरते होगे, दोर रुपे निकाल कर फैक दे, मगर शाइज का एक सब्दी भी मुझे नहीं किला, उसकी तरफ ताका भी नहीं, जैसे सिर्का बोज उता रहा हूँ, जब जमिदार सहान ने दू रुपे दिये, तो गाव के बनिये, नाजुरों को इंकाल का साथ, सास कैसे होता, जी सु जमिदार, जमिदार का नाम का धिमोरों भी पित जाज मिला कहीं से लक रही है, और दुपे पर घिसो और माधो बजार से कफ़ल आने चले गए, जी से जीते जीतन धागने को चेथा ना मिला, उसे मनने पर कफ़ल चाहिए, कफ़ल लास के साथ जल ही तो जाता है, और क्या रखा जाता है, यहीं पांच रपे पहले मिलते, तो कुछ दवादारों कर लेते, दोनों इस दूसरे के मन में, मन की बात ताग है थे, बजार में दोंते रहे, कभी इस बजार की दुकान पर गए, कभी उसकी दुकान पर धादारा के कपरे रेस में सुपने देखे मंगर कुछ जचा नहीं, यहां तक की साम हो गई तब दोनों ना जाने किस देवी पहना के एक मदशाला के सामे जाकर पहुँचे, और जैसे किसी पूर्वेशी जोजा के अंदर चलेगे, वहां जरा दें तक दोनों असमंजस में पढ़े रहे, तो यहीं सुपने के सामे ज ले आए, दोनों बरांदे हैं बैठकर सांती पुरुग पहने देगे, कई कुछियां ताबर तोड़े, कई कुछियां ताबर तोड़ पहने के बाद दोनों शरूर में आया, शरूर में आ गए, निसु बोला कफल लगाने से क्या मिलता है, आखिर जल यह तो जाता, कुछ भो के साथ तो माझलता, कि बोला को अधोर के साथ थो ना जाता, मात वो आश्मान के दाव देखका बोला मानो से बरताओं को अपनी पापता का साथी बना रह छो, दुनिया का दस्थूर है, नहीं, लोग बामनों को घजार रुपे की देते हैं, कौन देखे पार लोग में मिलता है या नहीं बड़ी आदमों के पास धन है चाहे फूख के हमारी पास फूखने को क्या है लेकिन लोगों के जवाब लोगों को जवाब कहां लोग पूछेंगे नहीं कफ़न कहां है यह सुआ अबे कह देंगे गी रुपए कमर सही कि सक गए बहुत दूना मिले नहीं ल पर बड़ी अच्छी बात बड़ी अच्छी थे बैचारी मरी तो भी खूब खिला पिला कर अभी बोतल से जादा उड़ेंगे गीशु ने दो से पूरिया मागई चटनी अचार कलेजिया सारब खाने के सामने की दुकान थी मादो लपक कर दो पत्त्रों में सारा सामान ले सिर्फ थोड़े से पैसे बच रहे हैं दूनों इस वक्सान से बैठेवे पूरियां खा रहे थे जैसे जंगल में कोई सेड़ अपना सिकार उड़ा रहा हूं ना जवाब देगी का खौफ था ना बन्नामे की फिकर इन बावनाओं को उन्होंने बहुत पहले ही जेत लिया ये सुदासनिक भावा से भला हमारी आत्मा प्रसंद हो रही है तो क्या उससे पुर्ण ना होगा माधों ने श्रधा जेसा जुगा कर तस देखी चरोर से चरोर होगा भवान तुम अंतर यामी हो उसे बैकुंठ में ले जाना हम दोनों हिदर से आसे वाद दे रहे हैं आज है मारो के मन में ऐक संका जागिये भोला क्यों लोग हम लो भी एक लाएक दिन वहां आजाएंगें गीचो ने इस भोले भाले सवाल का उत्रवना दिया पर पलो के बासोटकर शालना बाधान ऑन दालना चाहता था चुग सेस्पूण कम लोगों से पोचे क्यों ने जिए त में घास खोदता था उसको कफन बिलेगा और इससे बहुत अच्छा मिलेगा मादों को विस्वास नाया बोला कौन देगा को पर तो तुमने चटकर दिये और तो मुझसे पूछेगी इसकी बांग में संदूर तो मैंने डाला था इसु गरम होकर बोला मैं कहता हूं उसे कफन मिलेगा तो मानता कि नहीं कौन देगा बताएं बताते कि नहीं वहीं लोग देंगे जुनों ने इस बांग दिया हाँ आपकी रुपए हमारे हाथ ना आएंगे जो जो अधेरा बढ़ता गया बढ़ता था उस सितारों के चमक टे हो जाता था कोई अपने दोस्ति के मों कुलगल लगाय देता था वहां के बातावर में सरूर था हमाओ में असा कितने तो यहां चुलिव मस्तों जाते शाराथ सा जाता वहां कि हवां पन na सकरते थी कि या बना कीष्ववार खेशलती थी और कुछ देर के लिए में भूल ज सब की निगाहें इनकी और जमी हुए थी दोरों कितने भाग दिके बली हैं पूरी बोतर बेच में गड़ पे दिखार का मादों ने बच्चवी पूरियों का पत्र उठा कर एक दिखारी को दे दिया जो खड़ा इनकों की आखों से देख रहा था और देने के गवरों आनंद पर तेरा शुगाद उसे जबर पहुंचेगा रोए रोए से असरवाद ले बड़ी गारी कमाई के पैसे हैं मादों ने फिर आसमां की दरब देखा कर कहा वावेकुंट में जाएगे जाता वावेकुंट की रानी बनेगी गीसु खड़ा हो गया और उससे जैसे उल्लास की लेरी में तैता हो बोला हां बेटा बैकुंट में जाएगी किसी को सताया नहीं किसी को दबाया नहीं मरते मरते हमारे जिन्दिगे में सबसे बड़ी रासा पूरी कर गए वाना बैकुंट में जाएगी तो क्या ये मोटों जाएंगे जो गरीबों को दोनों हाथ से रूटते हैं और अपने बाप अपने पाप को धोने के लिए गंगा में नहाते हैं और मंद्यों में जल तढ़ाते हैं से धालू का या रंग तुरंग थी बदल गया अस्थीरता नसे में नसे की खासिय थे दुख और निरासा को कितना दुख जेल कर मरी वहां थूँ आँखों पर हाथ रख कर रोने लगी लगा चीखे मार मार कर रोने लगा खिशों ने समझाया रोता क्यों में मेटा फुसो क्यों माया जाल से मगित हो गई जनजाल से छूड़ गई बड़ी भाग गिवान थी यह उतनी जल्दी माया म कि बन तोर दिये और दोनों खड़े होकर गाने लगे ठगनी क्यों नैना चमकावे ठगनी पियकड़ों की आंखें इनकी और लगी हुई थी और ये दोनों अपने दिल में मस्त गाते जाते थे फिर दोनों नातने लगे उचले भी कुंदे भी गिरे भी मटके भी भाव भी बनाए अब इनों भी किये आखिर नसे से मदमस दुह कर वहीं गिर परे